नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। जहां एक तरफ Bihar में संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ प्राइवेट अस्पतालों से भी ऐसी खबर सामने आ रही थी कि प्राइवेट अस्पताल में मरीजों से मनमाना पैसा वसूला जा रहा है। मरीजों से ऑक्सीजन से लेकर बेड तक के लिए डॉक्टर्स जो है मनमाना पैसा ले रहे हैं। तो अब वहीं Bihar सरकार जो है इसके लिए एक तय सीमा निर्धारित कर चुकी है। जी हां, आपको बता दें कि जिस तरह से लगातार प्रशासन के पास इस बात की शिकायत पहुंच रही थी कि प्राइवेट अस्पताल जो है मनमाना पैसा वसूल रहा है, जिसके बाद से अब इस तहत एक्शन लिया गया है और Bihar सरकार ने एक तय सीमा निर्धारित किया है कि किन अस्पतालों को किस मरीज से किस तरह से पैसा वसूला जाए। अगर बेड है तो बेड के लिए क्या, क्या तय सीमा होनी चाहिए, ऑक्सीजन है तो उसकी तय सीमा क्या होगी, इन सभी की जो है एक लिस्ट जारी की गई है। क्या है यह पूरी खबर, बताते हैं विस्तार से। Bihar में लगातार बढ़ते कोविड संक्रमण के साथ साथ अस्पतालों में कुव्यवस्था की खबरें सामने आ रही थी। खासकर प्राइवेट हॉस्पिटल में मरीजों से मनमानी फीस वसूलने की शिकायतें लगातार स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन को मिल रही है। इन शिकायत को लेकर स्वास्थ्य विभाग अब एक्शन में आ गया है। Bihar के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने सभी जिलों के लिए श्रेणी तय कर वहां के निजी अस्पतालों में कोविड मरीजों के इलाज के लिए शुल्क भी तय कर दिया है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग ने प्रदेश भर में कोरोना संक्रमण के हालात के बीच संक्रमित मरीज के इलाज के लिए अधिकतम शुल्क सीमा निर्धारित कर दी है। इसके लिए राज्य के विभिन्न जिलों की ग्रेडिंग भी की गई है। स्वास्थ्य विभाग ने patna जिले को ए श्रेणी में रखा है, तो वहीं भागलपुर, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, गया और पूर्णिया को बी श्रेणी में रखा गया है। इसके अलावा बाकी सभी जिले को सी श्रेणी में शामिल किया गया है। बता दें कि सरकार के आदेश के मुताबिक ए श्रेणी के जिलों में आइसोलेशन बेड के दस हजार रुपये लगेंगे, जबकि बिना वेंटिलेटर आईसीयू के पंद्रह हजार और वेंटिलेटर के साथ आईसीयू का अठारह हजार रुपये चार्ज लगेगा। तो वहीं अलग से पीपीई के लिए दो हजार तक रुपए तय किए गए हैं। इसी तरह बी श्रेणी के अस्पतालों में आइसोलेशन का आठ हजार रुपया, बिना वेंटिलेटर आईसीयू का बारह हजार और वेंटिलेटर के साथ आईसीयू का चौदह हजार चार सौ रुपये तय किए गए हैं। तो वहीं अगर सी श्रेणी की बात करें तो सी श्रेणी के अस्पतालों में आइसोलेशन के लिए लोगों को छः हजार रुपये, बिना वेंटिलेटर के आईसीयू का नौ हजार और वेंटिलेटर के साथ आईसीयू का दस हजार आठ सौ रुपये देना होगा।
स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिले के डीएम को इस संबंध में पत्र लिखकर निर्देशों पर अमल करने का आदेश दिया है। इसके साथ ही आपको यह भी बता दें कि जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग को हाल में ही ऐसी कई शिकायतें मिली थी कि निजी अस्पतालों में तीन से चार लाख रुपए कोविड मरीजों से वसूला जा रहा है, जिसके बाद ही सरकार ने अस्पतालों की फीस निर्धारित करने का फैसला किया है। तो बता दें कि जिस तरह से लगातार मरीजों के बीच में लूट मची हुई थी, उनसे पैसे वसूले जा रहे थे, तो वहीं इस खबर के बाद अब मरीजों को राहत मिलेगी कि अब उनसे मनमाना पैसा नहीं लिया जाएगा। अब तय सीमा के अनुसार ही उनसे पैसे लिए जाएंगे और उन्हें अच्छी इलाज भी मुहैया कराई जाएंगी। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।